नमस्कार मेरा नामे रुन गुप्ता और वर्तमान कमे में आप देख रहे हैं दाहिंदु सांटुए मद्ध प्रदेश की भुपाल जिले में गोजपाल मित्र परशत के द्वारा बहुत बड़ा कैंसर का कैंप लगाया गया है कैंप पूरा निशुल्क है और इस कैंप में एक बहुत चोकाने वली मशीन सामने आई है एक मशीन ऐसी है जो छोटी सी तो है लेकिन उस मशीन के मद्धियम से किसी भी पैशन में कैंसर है या नहीं उसको पता लगा लिया जाता है तो सब्सक्राइब का मशीन के विशे में ही इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि वह मशीन काम करती है उसकी प्रोसेस क्या होती है और कि वह किसी भी किसी बहुत हो जाना हो या पूरुच ओ, उसके शरीर थोड़ा में मशीन स्युद्याम का नाम सब्सानापर संदर निल्चन होस्पिल पैपूर से हाई हमारा पुरा विद्सी किfont हे quanव कन सर स्कूर्पै अबहुत देते हैं कम लेडिए भी बरिस कैनसर बढ़त आज रइवेरनेस केले विद्स आब है अट्याग है और हमारे पास बेशन का हिस्ट्री लेते हैं और हमको कुछ भी डवट रहा था तो हमारे नागपूर ने मोगल वैमोगरफी बैन लेकर आए हैं इसमें पूरा मैमोगरफी मुचिन सेट अप है और वह हम कहीं भी लेकर जा सकते हैं बिसकली सभी काउम में विलेजेशन जाके स पूरा में पीछिन सेट अपर है और वहां से रिपो to निकलता है पिर हमारा अगयाधिव धेशन के लिए आप लिए पुरह पूरी लिए पुस्टिव है थोड़ा विए उनको इंप डूर पर दरा क्रते हैं सुर्चिं की जो अब बता रहे हैं मैमोगरफी जो पूर्याव इसकी success rate क्या है, क्या है मैंट जी जी बोल रहे है कि हाँ सामने वाले परसन को cancer है, तो इसकी success rate क्या है कि वो बाली है? Actually, basically, that was a mammography machine. Even if there are non-melineries on the body, that is supposed to be a organisator, non-cancer unit can be overcome, but we give an indication that they have to be an increase in growth. है तो फुल सट में इसकी प्रॉसेस दिखा पाएंगे पैशिंट को साथ में कैसे क्या होता है नहीं को थोड़ा सुनिका ज़िए अब हम चलते हैं पैशिंट के साथ में उस मशीन की विशह में देखने के लिए मशीन को भी रेखेंगे हैं कैसे काम करते हैं यह जाने कि कोशि से उनको डरव था जार्क स्थिं लेका क्वर्थे पर यह पहले मैंवजी गचुन कहता हैext तो अगर इनको लगता है उनको mammography करना है तो फिर को पूरे cancer से पारे में बताए है या नहीं इस बसिती कि आपकोस कि बात कर दो कि पॉठी है कि तुछ बात करों इस नंने आपटरं कि अ बहुत करें रखी पह खुए उप होडी अपुर्स्स talks फुलिघ काी पी यह. और इस बस के अंदर चो एक्यूमेंट रखे हुए है जो छोड़ी की मशीन रखे हुए है वह मशीन कैसे काम करती है और कैसे कैसल के बादे में पता देती है वह आपको आपके बज़ाचे सब्साने जाता है चारू पर अपने आपके आपके हैं तो अभी हम वर्तमान समय में आ गए हैं बस के अंदर जिस बस के अंदर एक लखी लिए चोड़ी सी मशीन जो यहां बताती है कि कि पैशेंड में कैंसर है या नहीं विशिशक की भी हमारे साथ हैं पिशेशक की यह जानने की कोशिश करेंगे कि वह मशीन कौनती है और वह कैते कादे करती है सर्थूलास अभी हमें वह दिखाएं मशीन के अपरेटे हैं यह लोग इस दुरा नेते हैं पर हमारे पूस एक शोटा सा स्कैनर भी है तो वह तो पास रेक होता है तो स्कैनर मैम्मग्रफी मिशिन आंजर है तो पूसको ले जाके आप करते हैं यह भैंग पूरा सेटप अपा अच्छा यह पूरा वैंग प्रा टैर्टपा एज़ा एक इसे अमारा एक उल्वर्ण कॉलेग कॉले यह तो वहां से पूरा टीम उतर से आए तो यहां उनको स्क्रीनिंग के बारे में थोड़ा बताईए कैसे क्या होता है आजर वहां पेडिजल लिक पेशेट की पेशेट रिडिड़ी लिग रद नंग इंपी हारे पर्टिय आता है इसका रिपोर्ट जानार ऑर इस का सिर्फ करते हम इससा से लिकलते हैं हुं पर विए को दिखांच डिखा है Sudah तो यह रिपोर्ट को हम हॉस्पोटी मेंबर रिडियोजिस को एक बार रीड करते हैं तो रीड करने के बाद फिर हम पेशन्स को देते हैं अच्छा तो यह मैमोग्रेफी को मशीन नहीं है यह मोबाइल है पुरा मशीन यह वैं में सेट अप करके रखा है और जाज़ा हम टैम करते हैं यह वह रहर माले के जाते है अज़र बड़ताल संमय में हमारे हात में एक मशीन है यह मशीन स्कैंफ़ है ऐसका काम यह है कि यह कैसे करती है इसका नाम किया है फोड़ाएसे मशीन की तो सब्सक्यूर्पे पढ पना इंक श Wanna में है यहाँ बिध करते जानी कोशिए क आपेड इस्वेर नए अब्छरे प्रबल्म करते हैं तो हम तयार रहते हैं ताकि हुआ पेशन सफरना हो और हम पेशन सर्विस में लगातार अधिकर काम करते हैं इस मशीन का नाम क्या हैं? यह ब्रेस्श्ट स्कैनिंग मशीन है जैसे के हम यह देख तरह है के हमारी मेमोग्राफिय के देख आलका थो सुसी तरह से एक जर्ञा मशीन बनी है जैनीज मेमुग्राफि भक्राफिर मरा तो इस मशिन को काम थी इसमें पर जह करना है और है यह मशिन का क्वल करूप आर्ट करते हैं? अगर इस मशीन इस्तपमाल करते हैं तो पुरा से वे ईतसे हो सो इसके कहांimesicon कोश्ट गपिमारीन कोश्ट है का सी से खरीद है और इस सब्सक्राइब्स वाइब तो पांचमाल करते हैं अच्छे से दिखिए यह मैं आपको चार साइट से रिखा रहा हूं यह पांच लाग से उपर की मशीने मेरे हाथ के अभी पांच लाग का प्रॉड़क्त रखा हुआ है अच्छा सर इसका को सौट्वेर भी है जिसके मात्यम से पता चलता है मोईल में तो वो सौट्वेर प्ल है अगर उनल वाली सब कुछ पता चल जाता है अच्छा और इस मोबाइल का यह मशीन का जो नाइट बन हुआ तो उसके समझ जाना के चाहिए, और ये मशीन पूरे दिन बर काम कर सकते हैं, अच्छा, पूरे दिन, एक दिन मंग लग चार्ज करेंगे तो पूरे दिन में मशीन, मतलब 24 घंडे लग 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 देती है, सर इस मशीन को कहां से खरीजा था और मतलब चाज इंड टेकनोलोजी है, परें से इसको मग लग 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 लग? कही जगह पर लाइन का प्रॉब्लम आता है तो हमने इसको जन्रेटर पर चालू किया है ताके हम गाव एंड हुजर तक पोचे और वहां पर यह जो कैंसर का कीड़ा बुछ सकते हैं उसको नष्ट करने का काम हम कर रहे हैं हमारे साथ हम सच में धन्यवा देते हैं हमारे सुट हमें मिला है और गदिख हो सक्सिस रेट के बारे में मैंमोग्राफी मशीन भी गैंसर बता दिये चोटी मेसंड़ी कैंसर बता दिये दोनों के मैच पर चबा नहीं जैंकर नहीं का दॉन का मैच पर कियो 안गा निकिन कर ददो ऊसे आफने तहसे को पुरा एक त थेस्स करने जाता है निए उसके बाद हमें पता ज़ता है कि अब हुआ अभी हमें यह चीज हो रही है क्यों rankingsरका इसे है कि वह पभ़ीले भीले धूसरों में पतने हमें चीह जिए थर्र और और पोर स्टेज में जब पता जलता है तो एक लिमिट के ऊपर चले जाता है तो हम यहाँ पे प्राइमरी डाइगनोसिस का स्कैनिं करते हैं और उसके बाज में हम अगर उसमें कुछ हमें पता जलता है तो फिर आगे की पोसीजर्स की ज़ता है अच्छा अपने ज्या नाम पता है इस मशीन का मिल पूरा सेटप को आपको गाओं लेके जाना मुझता है इसमें आपका स्कैनर मशीन दो यह इंस्ट्रुमेंट से आप स्कैनिंग कर सकते हैं तो यह काफी अच्छी मशीन है समय के हिसाब से बहुत अच्छी छोटी मशीन है कहीं भी ले जाए ही जा सकती है और बस इस पे एक प्रॉब्लम यह है कि काफी महगी है अलग ही मेमोग्राफी मशीन भी लंबर महगी ही है और इसका अलग सेटप बनना बगता है अहां लेकिन सेटप की बहुत बड़ी जादा जरूरत पड़ती है तो इसमें आप रेट भी चोटा सब बेगया काउच हो गया तो उसमें आप सब्सक्राइब करते हैं अगर उनको सर्जिकल लगता है तो सर्जिकल भी हम करते हैं तो यह पूरी प्रोसेस है ठीक है तो आपके देखा यह कि जो एक बहुत बड़ी मशीन काम किया परती थी जिसको मैमोग्राफी मशीन कहते थे जो पूरे शरीर का को इसके करके बताया करती थी कि कैंसर है उस मनुष्य में या नहीं है अब उसका मशीन का लगबग काम तमाम होता दिख रहा है हलाकि भी से समय लगेगा लेकिन अब उसके ऑप्शन के रूप में यह एक मशीन जो आ गई है कैंसर की चार्च के लिए जो बता देती है कि कि क जोटी सी कैंसर को स्कैंड करने वाली मशीन के विशे में क्या टेना है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा हम अपने सभी अतितियों को और विशेशक्यों को बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं कि आप लोग हमारे साथ दाइंसरा गड़े के साथ जुड़े और इस वीड जान करी चाहते हैं तो कमेंट करके अविश्य बताइएगा इस वीडियो के लिए सितना ही मेरा नाम है अरुन गुत्ता कैमेरे के पीछे हैं रभी मालवीर हर खबर अब देशी अंदाज में दा हिंदुस्तान पुड़े